हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि zerodha की एपीआई कैसे कनेक्ट होती है। वैसे इस टॉपिक पे मैं पहले भी कई बार वीडियो बना चुका हूँ, बट न्यू इसलिए बना रहा हूँ कि zerodha ने कुछ पॉलिसी चेंज कर दी है एंड काफ़ी लोगों को इशू आ रहा है। तो उन्होंने क्या करा, अगर आप एपीआई से ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आपको ऑथेंटिकेशन इनेबल करना पड़ेगा। विदाउट ऑथेंटिकेशन इनेबल करे आप एपीआई से ऑर्डर नहीं लगा सकते। तो इसके लिए मैं बाद में एक अल्टरनेटिव बना दूंगा, बट अभी के लिए मैं आपको एक प्रोसीजर बता देता हूँ। अगर आप न्यू यूज़र हो, फर्स्ट टाइम zerodha पे एपीआई कनेक्ट कर रहे हो, तो आप इस वीडियो को देख के ये एपीआई क्रिएट कर सकते हो। अगर आप पुराने यूज़र हो तो आपको ऑथेंटिकेशन जो वाला कॉन्सेप्ट है वो आपको समझना है। तो अब मैं आपको बताता हूँ करना कैसे। सबसे पहले आपको हमारी वेबसाइट पे आना है। हमारी वेबसाइट का नाम है nextlevelbot.com। आपको यहाँ आने के बाद सबसे पहले साइन अप कर लेना है। अगर आप न्यू हो, अगर आप पुराने हो तो आपको लॉगिन कर लेना है। साइन अप करने के बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको डैशबोर्ड दिखेगा। आपको डैशबोर्ड के इस बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप डैशबोर्ड के इस बटन पे क्लिक करोगे आप इस पेज पे आ जाओगे। ये आपका डैशबोर्ड है, यहाँ पर आपकी आईडी नंबर शो होती है। तो आप जब इस पेज पे आ जाओगे सबसे पहले आपको करना क्या है, मैं आपको एक बार रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ। आपको कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड दिखेगा। तो यहाँ पर दिखेगा टूल एंड हेल्प, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको तीन चीज़ें दिखेगी, syntax generator, broker symbol and resource. आपको रिसोर्स पे क्लिक करना है। जैसे आप रिसोर्स पे क्लिक करोगे आप इस पेज पे आ जाओगे। तो मैं आपको दिखा देता हूँ रिसोर्स का पेज, आप इस पेज पे आ जाओगे। अब यहाँ पर क्या है आपको मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ, ये zerodha से रिलेटेड ही है। आपको यहाँ पर zerodha का रिडायरेक्ट यूआरएल मिल जाएगा। ये आप देख सकते हो कि इसके अंदर हमने रिडायरेक्ट यूआरएल लिख रखा है एंड यहाँ पर ये zerodha का रिडायरेक्ट यूआरएल है, इसे आपको कॉपी करना है, देन आपके काम आएगा, अभी मैं आपको बता दूंगा। एंड ये है एपीआई डैशबोर्ड। तो क्या है कि आपको zerodha पे एपीआई लेने के लिए आपको पहले उनके डेवलपर, डेवलप, डेवलपर काइट पे अकाउंट बनाना पड़ता है एंड टू थाउजेंड रुपीज़ पे करने पड़ते हैं, देन वो आपको एपीआई देते हैं एंड ये पर मंथ का चार्ज होता है। तो आपको सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप डेवलपर काइट पे पहुंच जाओगे एंड वहां जाके आपको न्यू अकाउंट बनाना पड़ेगा। आप चाहो तो zerodha में जो आपकी जो ट्रेडिंग अकाउंट है, डीमैट अकाउंट है zerodha का, उस वही मेल आईडी को आप यूज़ कर सकते हो और न्यू अकाउंट बना सकते हो डेवलपर काइट पे। आप चाहो तो कोई अनदर एपीआई भी यूज़ कर सकते हो। पर मेन चीज़ ये है कि कई लोग गलती क्या करते हैं कि उनके पास पहले से काइट ट्रेडिंग अकाउंट होता है zerodha का, देन उसका यूज उसी एपीआई का यूज़ करते हुए लॉगिन करने की कोशिश करते हैं, उसी ईमेल आईडी का यूज़ करते हुए लॉगिन करने की कोशिश करते हैं, देन लॉगिन नहीं होता। तो सबसे पहले आपको साइन अप कर लेना है। जब आपको मैं डैशबोर्ड दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड होता है, ऊपर लिंक देख सकते हो आप डेवलपर डॉट काइट। तो आपके सामने जैसे ही उस बटन पे क्लिक करते हो आपके सामने ये वेबसाइट खुल जाती है। तो आपको साइन अप करना होता है, फिर लॉगिन करना होता है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आता है। अगर इस तरीके का पेज ना आए तो आप बिलिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो, इस तरीके का पेज आ जाएगा। अब यहाँ आके आपको दो हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे एपीआई के लिए। यहाँ दो ऑप्शन दे रखे हैं एपीआई को पे करने के लिए। फर्स्ट कि आप दो हज़ार रुपये यहाँ पर क्या करोगे, टू थाउजेंड लिख के ये वैसे बाय डिफ़ॉल्ट दे देते हैं, बट अगर ना लिखे हो तो आप यहाँ टू थाउजेंड ऐड करके ऐड क्रेडिट करोगे एंड ये मल्टीपल ऑप्शन देते हैं कि आप किस किस तरीके से पे कर सकते हो। तो wallet, UPI, debit card, net banking वगैरह वगैरह, ईएमआई, बाकायदा आप ईएमआई पे भी पे कर सकते हो। ये एक तरीका हो गया। सेकंड तरीका ये है कि आप अपने zerodha में जो भी आपका अमाउंट है उससे डिटेक्ट करवा सकते हो। उसके लिए connect to using, connect to using kite करना पड़ेगा। देन आप इसे एक्सेप्ट करोगे तो आपके टू थाउजेंड रुपीज़ आपके Zerodha डेवलपर, जब Zerodha डीमेट अकाउंट से कट जाएंगे। तो ये आपको करना है। उसके बाद जब आप पेमेंट कर देते हो आपके सामने कुछ नीचे इस तरीके से लिखा आएगा, आप देख सकते हो पेमेंट हिस्ट्री में। एज सेकंड थिंग आपको बिलिंग के अंदर टू थाउजेंड रुपीज़ दिखेंगे। तो जब आपको यहाँ टू थाउजेंड रुपीज़ दिखें तो आपको क्या करना है, माई ऐप पे क्लिक करना है। जैसे आप माई ऐप पे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पर मेरे पास पहले से एक एपीआई क्रिएट है इस अकाउंट के अंदर, बट आपको एक न्यू एपीआई क्रिएट करनी पड़ेगी। आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप क्रिएट न्यू पे क्लिक करोगे आपको कनेक्ट पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। बाय डिफ़ॉल्ट वैसे सेलेक्ट आता है। ऐप नेम के अंदर आपको <clears throat> यहाँ पर कुछ चीज़ें फील करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐप नेम के अंदर आपको एक ऐप नेम देना है जो एक्स वाई जेड आप कुछ भी दे सकते हो। उसके बाद आपको zerodha की डेवलप क्लाइंट आईडी डालनी है जो आपकी क्लाइंट आईडी होती है, एंड यहाँ पर रिडायरेक्ट यूआरएल डालना है। ये मेन कॉन्सेप्ट है, ये कहाँ से मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। जब आप डैशबोर्ड पे आए थे तो आपने रिसोर्स के पेज पे क्लिक करा था एंड रिसोर्स के पेज पे आपको ये मिला था काइट डेवलपर काइट का you link. वहीं आप ऊपर देखोगे तो रिडायरेक्ट यूआरएल लिखा हुआ था और ये रहा zerodha का आपका पास रिडायरेक्ट यूआरएल। आपको इसे कॉपी करना है। कॉपी बटन पे क्लिक करोगे कॉपी हो जाएगा एंड आपको यहाँ लाके इसे पेस्ट कर देना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। जैसे आप पेस्ट करोगे डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ ए टू जेड आपको जो लिखना है आप लिख सकते हो, एक्स वाई जेड कुछ भी लिख के इधर क्रिएट कर देना। जैसे आप क्रिएट करोगे आपके सामने एपीआई क्रिएट हो जाएगी। तो मेरे पास पहले से एपीआई क्रिएट है तो मेरे सामने क्रिएट नहीं हो रही, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे क्रिएट होती है। आप माई अकाउंट पे जाओगे एंड इस पर क्लिक करोगे, सेम इस तरीके का पेज आपके सामने शो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर रिडायरेक्ट वाले आपने ये ऐड करा था। अब जब आपके सामने इस तरीके का पेज शो होगा आपको शो एपीआई पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी एपीआई की शो होगी, यहाँ पर आपकी सीक्रेट की शो होगी। अब आपको करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको एपीआई की को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद हमारी वेबसाइट पे आना है, डैशबोर्ड पे, और यहाँ पर आपको दिखेगा एपीआई क्रेडेंशियल, इस पर क्लिक करना है एंड इस पेज पे आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा। आप यहाँ कितनी भी एपीआई ऐड कर सकते हो एक मंथली प्लान लेके। आप चाहो तो मल्टी अकाउंट, जैसे जो लोग मल्टी अकाउंट में ट्रेड करना चाहते हैं zerodha के, कई लोग होते हैं वो पचास लोगों की ट्रेडिंग करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि भाई मैं एक ऑर्डर डालूँ वो पचास लोगों का सेम ऑर्डर वही चले जाए सेम टाइम पे। वो पचास बार इस प्रोसेस को ऐड कर सकते हैं, मतलब पचास एपीआई ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से बाय करेंगे और ऐड कर देंगे। तो अभी के लिए मैं एक एपीआई ऐड करके दिखा रहा हूँ आपको। आपको ऐड एपीआई पे क्लिक करना है और यहाँ पर एक्स वाई जेड कोई भी नाम डाल दीजिए। मैं यहाँ डाल देता हूँ एक्स वाई जेड एंड उसके बाद आपको यहाँ एपीआई की डालनी है। मैंने एपीआई की डाल दी, आपको एपीआई की पता होगा कहाँ से मिलेगी, मैं दिखा देता हूँ। हमें एपीआई की यहाँ से मिली थी। उसके बाद आपको यहाँ से सीक्रेट की कॉपी करनी है एंड यहाँ पर आपको सीक्रेट की डालनी है एंड उसके बाद सेव zerodha पे क्लिक कर देना। जैसे सेव zerodha पे क्लिक करोगे नीचे सेव होगी, आपको डबल क्लिक करना है। आपको यहाँ पर एक्स वाई जेड जो हमने इसका नाम दिया था इस ऐप नेम का, वो एक्स वाई जेड था। अब आपको क्या करना, ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपको कनेक्ट बटन दिखेगा, तो आप इस एपीआई को कनेक्ट कर सकते हो। कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका जो काइट का अकाउंट है वो लॉगिन होना चाहिए, देन आप इसे कनेक्ट कर पाओगे। अदरवाइज आप डायरेक्ट कनेक्ट करोगे, आपका काइट का अकाउंट लॉगिन नहीं है तो आपसे आईडी पासवर्ड मांगेगा काइट की। तो हमारा पहले से लॉगिन है तो हमसे नहीं मांगेगा। तो मैं आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। कनेक्ट पे जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का हमारा ऑप्शन आ जाएगा, कनेक्शन सक्सेसफुली। तो अगर आपके पास कोई एरर आ जाता है तो आप ब्राउज़र को चेंज करके देख सकते हो, अदरवाइज आपके पास ये आ जाएगा। बट एक चीज़ का ध्यान रखना, जैसे मैंने बताया इन्होंने एक ऑथेंटिकेशन लगा दिया है एंड अभी आपके पास कनेक्शन सक्सेसफुली तो आ गया है, जब भी आप ऑर्डर डालोगे आपके ऑर्डर आपको शो नहीं होंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको काइट के अकाउंट पे जाना है, ये zerodha काइट पे जाना है अपने ट्रेडिंग अकाउंट पे, और यहाँ जाने के बाद आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है, माई प्रोफाइल पे मेरा कर्सर देख सकते हो। और यहाँ आने के बाद आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको enable two factor T O T P को इनेबल करना है। इसे ऑथेंटिकेशन कहते हैं, इसे इनेबल करना है। इसे इनेबल करने की प्रोसेस इन्होंने एक आर्टिकल में पूरी तरीके से बता रखी है। ओनली फॉर फाइव मिनट लगते हैं इसे आप आर्टिकल को रीड करके और आप ऑथेंटिकेशन को एक्टिवेट कर सकते हो। उस आर्टिकल का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे रीड करके इसे कर लीजिएगा कि किस तरीके से करा जाता है। तो जब आपका ऑथेंटिकेशन कंप्लीट हो जाएगा उसी के बाद आप ऑर्डर डाल पाओगे। एक चीज़ का आपको ध्यान और रखना है, Zerodha off market order allow नहीं करता। मतलब अगर मार्केट बंद है, संडे है, सैटरडे आप ऑर्डर डालोगे तो आपको रिस्पॉन्स भी नहीं मिलेगा। तो आप इसी ऐसे टाइम पे एपीआई कनेक्ट करिए जब आप ऑर्डर को डाल के चेक कर सकते हो कि आपकी एपीआई कनेक्ट है नहीं कनेक्ट है। अभी के लिए मैं आपको इतना बता चुका हूँ। सेकंड थिंग मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि ऑर्डर कैसे लगते हैं। फिर भी आप जानना चाहते हो तो मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हो जिसके अंदर मैंने ये बताया कि zerodha पे ऑर्डर कैसे लगते हैं। फिर भी आपकी क्वेरी है कोई तो आप हमारे टेलीग्राम में Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं एंड अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अदरवाइज आप मेरे को WhatsApp कर सकते हैं। अभी मैं आपको बता देता हूँ आपको करना क्या है। zerodha पे जाना है, यहाँ डैशबोर्ड पे जाना है। डैशबोर्ड पे जाने के बाद आपको सेंटेक्स जनरेटर मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको कई सारे ब्रोकर एंड एक्सचेंज मिलेंगे। आपको zerodha सेंटेक्स पे क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करोगे तो इस तरीके के हम ऑर्डर लगा सकते हैं with trading view with charting. तो आप जिसके साथ भी जाना चाहते हो, आप चार्टिंग के साथ जाना चाहते हो चार्टिंग से ऑर्डर लगाइए, Tradingview के साथ जाना चाहते हो Tradingview से ऑर्डर लगाइए। और Tradingview का जो ट्रायल अकाउंट होता है, अगर आप वो लेना चाहते हो तो आप अजय से ले सकते हो। आप Telegram Group में जाइए, वहाँ पर आपको अजय मिल जाएगा, आपको बहुत ही चीप प्राइस पे Tradingview का ट्रायल अकाउंट प्रोवाइड करा देगा एवरी मंथ। अभी के लिए आप क्या करिए कि अगर आप ऑर्डर लगाना चाहते हो, जैसे मैंने बताया वीडियो देख सकते हो, अदरवाइज आप क्या करिए फुल्ली एल्गो का एक ऑर्डर बना लीजिए एग्जाम्पल के लिए, एंड रेगुलर पे क्लिक करिए, एसबीआई पे क्लिक करिए, एंड मतलब एसबीआई डाल दीजिए, एनएससी सेलेक्ट कर दीजिए, क्वांटिटी वन कर लीजिएगा, बाय कर लीजिएगा, मार्केट कर लीजिएगा, इंट्राडे कर लीजिएगा, जनरेट। इस तरीके का आपका सेंटेक्स जनरेट हो गया। आप इसे आप Tradingview पे जाके किसी भी इंडिकेटर के अंदर डाल दीजिए, आपका ऑर्डर लग जाएगा। बस आपको वेबहुक यूआरएल की जरूरत होगी। तो ये थोड़ा सा लंबा कॉन्सेप्ट है, मैं इसके बारे में पूरी वीडियो डिटेल में आपको बाद में बना के दे दूंगा, नहीं तो आप हमारी प्रीवियस वीडियो देख लीजिए। तो thank you for watching this video and bye.
Come take my hand and see the world around you. The time is right, just let the light surround you. And step by.